नमस्कार दोस्तों, अभी के समय में देश में Electric Scooters की मांग तेजी से बढ़ रही है, क्योंकि Electric Scooters की माइलेज या यूं कहें कि Driving Range ज़्यादा होती है। इनका लुक स्टाइलिश और फीचर्स प्रीमियम होते हैं। साथ ही इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को बढ़ावा देने के लिए गवर्नमेंट Electric Scooters की खरीदी पर सब्सिडी भी देती है। लेकिन अब सवाल आता है कि हम कौन सा इलेक्ट्रिक स्कूटर खरीदें। तो आज के इस वीडियो में हम आपको देश में बिक्री के लिए मौजूद टॉप फोर Electric Scooters के बारे में बताने वाले हैं। लेकिन वीडियो शुरू करें उससे पहले प्लीज आप हमारे चैनल Hindi Auto News को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन जरूर प्रेस कर दीजिए। टॉप Electric Scooters की इस लिस्ट में नंबर चार पर अपनी जगह बनाई है टीवीएस आई क्यूब इलेक्ट्रिक ने। इस इलेक्ट्रिक स्कूटर में 4.4 किलोवाट की इलेक्ट्रिक मोटर दी गई है, जो कि बेहतरीन टॉर्क जनरेट करती है। एक बार फुल चार्ज करने पर टीवीएस आई क्यूब 70 किलोमीटर तक की Driving Range देता है। वहीं इसकी टॉप स्पीड 78 किलोमीटर प्रति घंटे की है। कीमत के मामले में TVS smart connect platform, TVS instrument cluster और एलईडी डीआरएल जैसे खास फीचर से लैस इस स्टाइलिश इलेक्ट्रिक स्कूटर की दिल्ली ऑन रोड कीमत एक लाख आठ हजार रुपए के आसपास है। नंबर तीन, बजाज चेतक इलेक्ट्रिक। तीन किलोवाट आवर की लिथियम आयन बैटरी से लैस बजाज का ये इलेक्ट्रिक स्कूटर एक बार फुल चार्ज करने पर करीब पचानवे किलोमीटर तक आसानी से चलता है। चेतक के इस इलेक्ट्रिक वेरिएंट को एक बार फुल चार्ज करने में करीब पाँच घंटे का समय लगता है। वहीं इसकी टॉप स्पीड 70 किलोमीटर प्रति घंटे की है। बात करें कीमत की तो digital instrument cluster, alloy wheels और एलईडी लाइट से लैस बजाज चेतक इलेक्ट्रिक की शुरुआती एक्स शोरूम कीमत करीब एक लाख रुपए रखी गई है। कंपनी इस स्कूटर को धीरे-धीरे करके देश के सभी शहरों में लॉन्च करने की प्रक्रिया में लगी हुई है। नंबर दो, ओकिनावा आई प्राइज। मोटर और बैटरी की बात करें तो आई प्राइज इलेक्ट्रिक स्कूटर में 1000 वॉट की हब माउंटेड वाटरप्रूफ मोटर और 3.3 किलोवाट आवर की लिथियम आयन बैटरी दी गई है। दोस्तों, इस इलेक्ट्रिक स्कूटर को एक बार फुल चार्ज करने में तीन से चार घंटे का समय लगता है। वहीं फुल चार्ज हो जाने के बाद ये स्कूटर 160 किलोमीटर की Driving Range प्रदान करता है। फीचर्स के मामले में ओकिनावा आई प्राइस को mobile application connectivity, anti theft alarm, keyless entry, high speed alert और रीजनरेटिव ब्रेकिंग सिस्टम जैसे प्रीमियम फीचर्स से लैस किया गया है। कीमत के मामले में इस इलेक्ट्रिक स्कूटर की शुरुआती कीमत एक लाख पंद्रह हजार रुपए रखी गई है। टॉप Electric Scooters की आज की इस लिस्ट में नंबर एक पर अपनी जगह बनाई है एथर 450 ने। इस इलेक्ट्रिक स्कूटर में दी गई BLDC मोटर 5.4 किलोवाट की पावर जनरेट करती है। बैटरी की ओर ध्यान दिया जाए तो एथर 450 में 2.4 किलोवाट आवर की लिथियम आयन बैटरी दी गई है, जिसे 0 से 80% तक चार्ज करने में सिर्फ दो घंटे का समय लगता है। वहीं एक बार फुल चार्ज करने पर यह स्कूटर करीब 75 किलोमीटर तक चलता है।
फीचर्स के मामले में एथर 450 में internet connectivity, 7 inch touch screen instrument display, detachable battery और जीपीएस नेविगेशन जैसे प्रीमियम फीचर्स दिए गए हैं। कीमत के मामले में एथर 450 की शुरुआती कीमत करीब एक लाख सात हजार रुपए रखी गई है। तो दोस्तों, ऊपर बताए गए टॉप फोर Electric Scooters में से आप कौन सा electric scooter खरीदना पसंद करोगे, नीचे comment बॉक्स में comment करके जरूर बताइए। और ये जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। साथ ही हमारे चैनल hindi Auto News को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन प्रेस करना ना भूलें। Thanks for watching.